दोस्तों, वाराणसी भारत का सबसे प्राचीन बसा शहर है तथा यह संसार के प्राचीनतम बसे शहरों में से एक है। भारत के उत्तर प्रदेश राज्य के इस प्रसिद्ध नगर को बनारस और काशी भी कहते हैं। यह हिंदू धर्म में सर्वाधिक पवित्र नगरों में से एक माना जाता है और इसे अविमुक्त क्षेत्र कहा जाता है। इसके अलावा बौद्ध एवं जैन धर्म में भी इसे पवित्र माना जाता है। वाराणसी की संस्कृति का गंगा नदी, काशी विश्वनाथ मंदिर एवं इसके धार्मिक महत्व से अटूट रिश्ता है। यह शहर सहस्रों वर्ष से भारत का विशेष उत्तर भारत का सांस्कृतिक एवं धार्मिक केंद्र रहा है। वाराणसी को प्रायः मंदिरों का शहर, भारत की धार्मिक राजधानी, भगवान शिव की नगरी, दीपों का शहर, ज्ञान नगरी आदि विशेषणों से संबोधित किया जाता है। प्रसिद्ध अमेरिकी लेखक मार्क ट्वेन लिखते हैं, बनारस इतिहास से भी पुरातन है, परंपराओं से पुराना है, लीजेंड्स से भी प्राचीन है और जब इन सबको एकत्र कर दें तो उस संग्रह से भी दो गुना प्राचीन है। हिंदुस्तानी नाट्य संगीत का बनारस घराना वाराणसी में ही जन्मा है एवं पला बढ़ा है। भारत के कई दार्शनिक, कवि, लेखक, संगीतज्ञ यहाँ रहे हैं, जिनमें कबीर, वल्लभाचार्य, रविदास, स्वामी रामानंद, त्रैलंग स्वामी, शिवानंद गोस्वामी, मुंशी प्रेमचंद, जयचंद प्रसाद, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, पंडित रविशंकर, गिरजा देवी, पंडित हरिप्रसाद चौरसिया एवं उस्ताद बिस्मिल्लाह खान आदि कुछ हैं। गोस्वामी तुलसीदास ने हिंदू धर्म का परम पूज्य ग्रंथ रामचरितमानस यहीं लिखा था तथा गौतम बुद्ध ने अपना प्रवचन, प्रथम प्रवचन यहीं निकट ही सारनाथ में दिया था। वाराणसी में चार बड़े विश्वविद्यालय स्थित हैं। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, Mahatma Gandhi Kashi Vidyapeeth, Central Institute of Higher Tibetan Studies और संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय एशिया का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय है। यहाँ एक लाख के करीब कलाकृतियों और वस्तुओं का दिखाने वाला संग्रहालय है। यहाँ के पुस्तकालयों में पंद्रह मिलियन से अधिक पुस्तकों को रखा गया है। अकबर ने इस शहर में दो बड़े मंदिर बनवाए थे, विष्णु और शिवा की याद में। वाराणसी उत्तर भारत का सांस्कृतिक केंद्र भी रहा है। कहा जाता है कि वाराणसी की स्थापना भगवान शिव ने की थी। भारत के पांडव भी शिवा की खोज करते हुए इस शहर में पहुँचे थे। गौतम बुद्ध ने यहाँ बुद्ध धर्म की स्थापना की थी। सन 1507 के महाशिवरात्रि के समय गुरु नानक इस शहर में आए थे और सिख धर्म फैलाया था।
औरंगज़ेब के राज में वाराणसी के कई सारे मंदिर तोड़वा दिए गए थे। अंग्रेज़ों के राज में वाराणसी को एक नया राज्य बना दिया गया था, जिसकी राजधानी रामनगर थी। यह शहर भारत का एक मुख्य औद्योगिक केंद्र भी है। रेशम कपड़े को सीना यहाँ का मुख्य काम है। ज़्यादातर मुसलमान इस कामों में व्यस्त रहते हैं। ये शहर के बनारसी साड़ियों के लिए जाना जाता है। पर्यटन यहाँ का दूसरा पैसा कमाने का ज़रिया है। कई लोग वाराणसी यहाँ के प्रसिद्ध धार्मिक स्थलों को देखने आते हैं। ज़्यादातर लोग यहाँ बिहार, मध्य प्रदेश और पश्चिम बंगाल से आते हैं। सबसे ज़्यादा मेहमान यहाँ अक्टूबर और मार्च के महीने में आते हैं। वाराणसी के प्रसिद्ध स्थलों में जंतर मंतर, रामनगर किला, जैन घाट, दशाश्वमेध घाट, यह वाराणसी का मुख्य और सबसे बड़ा घाट माना जाता है। कहा जाता है कि ब्रह्मा ने इस घाट का निर्माण भगवान शिव के लिए किया था। भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक वाराणसी में है, जिसे काशी विश्वनाथ बाबा के रूप में जाना जाता है। यह मंदिर अपने अस्तित्व के इतिहास में कम से कम पाँच बार नष्ट किया जा चुका है और फिर से बनाया गया है। रानी अहिल्याबाई होलकर द्वारा अंतिम बार 1780 में इसे पुनर्निर्माण किया गया था। कहा जाता है कि यह स्थान कभी भगवान शिव और देवी पार्वती का घर था तथा कहा जाता है कि जो व्यक्ति अपनी अंतिम सांस यहाँ लेता है वह वास्तव में मोक्ष को प्राप्त करता है तथा वह दोबारा मानव के रूप में जन्म नहीं लेता है। शहर के मणिकर्णिका घाट के पास की गलियाँ स्मृति चिन्ह और रेशम की सबसे प्रामाणिक और स्थानीय आपूर्ति के लिए पूरे विश्व में प्रसिद्ध हैं। यह घाट श्मशान के लिए 24 घंटे खुला रहता है। इसे दाह संस्कार के लिए सबसे पवित्र घाटों में से एक माना जाता है। वाराणसी अपने भाँग के लिए भी प्रसिद्ध है। यहाँ प्रसिद्ध ठंडाई के अलावा भाँग के पकौड़े, लड्डू और भाँग लस्सी का बहुत प्रचलन है। यहाँ का बनारसी पान पूरे देश में इसी नाम से बिकता है, लेकिन इस पान का प्रामाणिक स्वाद इसके मूल स्थान पर ही मिलता है। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया हमें कमेंट करके बताएँ तथा इसे लाइक करें व चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।